मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा, हमारे चैनल Gyan And knowledge में आप सबका सादर अभिनंदन है, स्वागत है। आज हिंदी दिवस है, बड़े गर्व की बात है। तो आज चलिए परिचर्चा होगी, एक तरह से समीक्षात्मक परिचर्चा होगी। अवश्य पूरा ब्लॉग जरूर सुनिए। साथियों नमस्कार। आज भारत देश में हिंदी दिवस है, मतलब बहुत ही हम लोगों के लिए गर्व की बात है कि हिंदी दिवस आज हम मना रहे हैं। इसमें भी देखिए, अगर थोड़ा सा मनन करें, चिंतन करें, manthan करें तो पाएंगे कि हिंदी भी दो पार्ट में बढ़ गई है। एक तो 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस, साथ में विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। तो जो एक तरह से बंटवारा हो गया विश्व हिंदी दिवस और हिंदी दिवस का। बंटवारा करना हमारे देश में एक मूल संस्कृति बनती जा रही है कि बांटो पहले, संगठित मत रहने दो। तो उसी तरह का शायद दुष्प्रभाव हिंदी को भी सामना करना पड़ रहा है। नहीं तो वर्ष नहीं तो अगर आप गहराई से और सही रूप से चिंतन करें तो 14 सितंबर वर्ष उन्नीस चौ उन्नीस सौ उनचास को प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा इसको हमारी संविधान की आधिकारिक भाषा घोषित कर दिया गया था, क्योंकि हमारा जो संविधान लिखा गया है वो देवनागरी लिपि में लिखा गया है और हिंदी को आधिकारिक भाषा घोषित किया गया था। लेकिन कुछ न कुछ तो एक सही बात के लिए हमारे देश में विवाद होना ही है, जैसे भारत और इंडिया चल ही रहा है, तो फिर विवादों में हिंदी क्यों अछूती रह जाती। देखिए भाई, सही यथार्थ चिंतन करना बहुत ज़रूरी है प्रत्येक समृद्ध नागरिक को। जो समृद्ध वो है जो कुछ करना चाहता है या कुछ जानकारी रखता है राष्ट्र के विषय में या अन्य विषयों में जागरूकता रखता है, वो समृद्ध है। बकाया तो रोटी दाल पानी के इंतजाम में सभी नागरिक लगे ही हुए हैं, तो उनकी सोच से ये कुछ ऊपर की सोच है और इसमें तार्किक विचारधारा के लोग दिमाग लगाते हैं कि कहीं हिंदी एक प्रबल दावेदार न बन जाए देश में और एक सशक्त भाषा न बन जाए। यद्यपि अभी हाल में हुए जी ट्वेंटी सम्मेलन में जो विभिन्न देशों के राजनयिक आए, उन्होंने बहुत ही श्रेष्ठतम हिंदी का को बोला और वास्तव में वो बहुत ही सारगर्भित है। और वास आज देखा जाए तो हिंदी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी भाषा है।
और अगर आप शब्दकोश के हिसाब से भी देखें तो हर भाषा का शब्दकोश है, उस दृष्टिकोण से भी ये दुनिया की अव्वल भाषाओं को टक्कर दे रही है। और हो सकता है कि यदि इसी रफ्तार से ये आगे बढ़ती रही और दुनिया के राजनयिक व्यवसायिक दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए हिंदी बोलना अगर उन्होंने प्रारंभ कर दिया और आपने, आप भी अपने मंतव्य पर डटे रहे कि हमें हिंदी में ही बोलना है, तो निसंदेह ये दुनिया की सबसे प्रथम भाषा कुछ दिनों में बन जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको अपना थोड़ा सा स्वाभिमान और थोड़ा सा हिंदी के प्रति अपना झुकाव, अपना समर्थन, अपना दृष्टिकोण उच्च रखना होगा। उच्च नहीं, सर्वोच्च रखना होगा, तब आप ऐसा कर ले जाएँगे। भारत का संविधान जो अनुच्छेद है वो 343 एक से लेके और तीन सौ इक्यावन तक हिंदी भाषा का ही चर्चा है। लेकिन ये विडंबना है कि जिन जो संविधान रक्षा की दुहाई देते हैं, जो हमारे माननीय महागण लोग हैं, जिनको हम सांसद या और अन्य बहुत बहुत बड़े बड़े पदों पर हैं, जिनमें हमारे न्यायाधीश महोदय भी शामिल हैं, क्योंकि पुलिस विभाग में रहने के बाद काफ़ी अच्छा अनुभव हुआ माननीय महामहिम अदालतों का, तो कोई निर्णय हमें तो हिंदी में पढ़ने को मिले ही नहीं चालीस साल की नौकरी में। और आगे भी लग रहा है कि हिंदी हर जगह तो अपना स्थान बना सकती है, लेकिन जो वास्तव में हिंदी के न्याय के रखवाले हमारे न्यायालय हैं, जिन्हें संविधान की रक्षा करना ही चाहिए, वो शायद अभी तक इस सोच में अपना परिवर्तन नहीं कर पाए हैं। इसी कारण हिंदी की दयनीय स्थिति हो रही है और जो बड़ी ही विचारशील है और इसको बड़ा संघर्ष करना पड़ रहा है, क्योंकि जब रखवाले ही अगर उसको समृद्ध नहीं बनाएँगे तो हम ऐसे पिछलग्गुओं से क्या होता है, कुछ नहीं होता है, चिल्लाते रहेंगे बस ऐसे यूट्यूब पे। अच्छा, हिंदी की अगर दुर्गति अगर आपको देखना है और वास्तव में हिंदी की स्थिति का आकलन करना है, देखिए कहे कोई कुछ भी कि हम हिंदी करोड़ों रुपया अरबों रुपया खर्च हो रहा है हिंदी के फंड पे, वो कहाँ जा रहा है वो तो भगवान ही जाने और सरकारें जाने, अब वो तो हम लोग तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन एक छोटा सा यूट्यूब बनाओ आप अपना, यूट्यूब पे कोई चीज़ डालो और फिर देखो जनता के नागरिकों के कमेंट आएँगे। तो अगर 10 कमेंट आएँगे तो उसमें 9 कमेंट इंग्लिश भाषा में होंगे।
हाँ, इंग्लिश ही चलेगी, अंग्रेजी भाषा चलेगी। हिंदी में बेचारा एक आधा कोई कमेंट करेगा तो वो भी उस पर कोई लाइक नहीं मिलना है। और इंग्लिश वालों में अरे ऐसे धड़ाधड़ लाइक मिलते हैं, कुछ पूछो नहीं। तब हिंदी अपना माथा पीट कर रोने लगती है, चिग्गाड़ती है, चिल्लाती है कि अरे भाई कोई यूट्यूबर हमको भी ज़रा स्थान दे दो और हमारी भी आवाज़ को उठा दो इस देश में, इस महान देश में, क्योंकि संस्कृत के बाद जब ईरान, अफ़गानिस्तान, इराक, पाकिस्तान, अखंड भारत, बांग्लादेश आदि सबके लोग इस भारत भूमि में मिले, चाहे वो आक्रमणकारी के रूप में मिले हों या वैसे अपने आ गए हों देशाटन करने, तब जिस भाषा का जन्म हुआ वो भाषा है हिंदी। क्योंकि जो ये आक्रमणकारी या जो अन्य पाश्चात्य देशों से लोग आए थे वो खड़ी भाषा बोलते थे। उस खड़ी भाषा का विभ्रंश रूप है और संस्कृति का मिक्सअप है, संस्कृत का मिक्सअप है हिंदी भाषा। और देखा जाए कि जितने देशों के ये नाम हमने लिए हैं, इनमें सब लोग हिंदी समझते हैं और अधिक से अधिक लोग हिंदी बोलते हैं। जो स्थानीय भाषा नहीं बोल पाते वो हिंदी में बात को समझते हैं। आप चले जाइए अफ़गानिस्तान में जाके देख लीजिए, हिंदी खूब फर्राटे से बोलते हैं। आप ईरान चले जाइए, इराक चले जाइए, हिंदी को वो समझते हैं। आप कहीं थाईलैंड चले जाइए, कंबोडिया चले जाइए, हिंदी, बर्मा चले जाइए, सब लोग हिंदी समझते हैं। ये तो हिंदी को जानबूझ के संकीर्ण बनाया जा रहा है, जानबूझ के उसको ऊपर नहीं उठाला जा रहा है, क्योंकि फिर बुद्धिजीवी में और सामान्य व्यक्ति में अंतर खत्म हो जाएगा। इस, ये अंतर भारत में बहुत ज़रूरी है। इस अंतर को बनाए रखने के लिए ही तभी तो दिखता है कि ये आदमी वीवीआईपी है। वीआईपी कैसे आदमी की पहचान होगी? वो इंग्लिश की भाषा के उच्चारण से होती है। यद्यपि ऐसा नहीं है, माननीय पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी महोदय साहब द्वारा सर्वप्रथम हिंदी का उच्चारण संयुक्त राष्ट्र संघ के सबसे बड़े पटल पर किया गया और तब से कुछ गणमान्य लोग हिंदी में अवश्य ही अपना संबोधन करते हैं। वास्तव में इस देश के लिए और हम सब नागरिकों के लिए गर्व की बात है। वर्तमान समय के प्रधानमंत्री जी और कई राज्यों के मुख्यमंत्री साहिबान भी हिंदी में उपयोग, प्रयोग करते हैं, हिंदी का प्रयोग करते हैं और हिंदी का उच्चारण करते हैं। वास्तव में समस्त देश के लोगों, गणमान्य लोगों को हिंदी में ही इस तरह का उच्चारण, कमेंट, टिप्पणी आदि करना चाहिए, जिससे एक हिंदी प्रबलता के साथ पूरे विश्व में व्याप्त हो और आपका सीना गर्व से ऊँचा हो। और मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से आगाह भी करना चाह रहा हूँ कि यदि आप जागरूक नहीं रहे और हिंदी को आपने नहीं सहेजा और अपना नहीं अपनाया तो दुनिया आज हिंदी अपना रही है और हिंदी के पीछे भाग रही है। पूरा जर्मन में प्राइमरी सेक्शन में संस्कृत और हिंदी पढ़ाई जा रही है। इसी तरह से अन्य राष्ट्रों में पढ़ाई जा रही है तथा दो महाशक्तियों के नागरिकों के मैं क्लिप अभी आपको डाल रहा हूँ जो जी ट्वेंटी के दौरान लिए गए हैं विभिन्न हमारे पत्रकार साहिबानों के द्वारा, और वो मैं अभी अपने ब्लॉग में डालता हूँ। आप देखिए कि कितनी शुद्ध और स्पष्ट हिंदी का प्रयोग हो रहा है विदेशी महानुभावों, विदेशी विदुषी महिलाओं के द्वारा। महिला शक्ति को आप देखिए कि कितनी हिंदी से उनको अगाध प्रेम और श्रद्धा है कि उन्होंने हिंदी को सीख लिया है और पूरे विश्व पटल पर वो बोल रही हैं हिंदी को।
उभरती हुई अर्थव्यवस्था के हैसियत से अपना आवाज़ उठा रहे हैं और हम समझते हैं कि इस मंच पर पूरी दुनिया के के दृष्टिकोण शामिल होना चाहिए। इतने बड़े पैमाने पर हो रहा है कि हम बहुत सारे क्षेत्र में कोऑपरेट करते हैं, जिनमें से क्रिटिकल इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ है, एआई है, शिक्षा है, स्टूडेंट मोबिलिटी है और इंडिया के यूथ, उनकी आबादी, उनकी एम्बिशन देखकर अमेरिका इंडिया के साथ काम करने के लिए तैयार है।
तेरे संगया संगया रे के रातां लंबे आ लंबे आ रे कते तेरे संगया संगया रे।
कमाल है।
गाना आप सबसे ज़्यादा सुनते हैं?
आजकल तो रातां लंबिया मुझे पसंद है। इससे पहले कुछ फ़िल्म के थीम सॉन्ग मुझे बहुत पसंद है क्योंकि चाइना में बहुत ज़्यादा बॉलीवुड फ़िल्म भी लोकप्रिय है। जैसे सीक्रेट सुपरस्टार, दंगल, बजरंगी भाईजान, पैडमैन, बहुत ज़्यादा my name is Khan वगैरह बहुत ज़्यादा भारतीय फ़िल्म तो चाइना के सिनेमा में भी चलती थी और बॉक्स ऑफ़िस भी बहुत अच्छा है। तो भारत की तुलना में भी और अच्छी है ये बॉक्स ऑफ़िस, इसलिए तो इन फ़िल्मों में ये बॉलीवुड बॉलीवुड म्यूज़िक तो मैं अक्सर सुनती हूँ।
तो ये राता लंबिया लंबिया सिर्फ सुनती हैं या गा भी लेती हैं?
गा भी गा सकती हूँ। तेरी मेरी गल्ला होगी मशहूर, करना कभी तू मुझे नज़रों से दूर, कित्थे चलिए तू, कित्थे चलिए तू, कित्थे चलिए।
जानदा ये जानदी ये जानदा ये तू, तेरे बिना मेरा न हूँ मेरे बिना तू, कित चलिए तू कित चलिए तू कित चलिए।
और भी तो बहुत सारे नाम हैं इंडिया के।
हाँ हाँ हाँ, क्योंकि मीरा एक प्रेम प्रसार करने वाली लड़की है, हाँ है ना, प्रेम प्रसार का प्रतीक है, है ना। और मैं सोचती हूँ क्योंकि मैं भारतीय संस्कृति से इतना प्यार करती हूँ, मैं भी ये ये प्रेम प्रसार करना चाहती हूँ, इसलिए मैं अपने का मीरा ये नाम रखा।
गजब, आपको मतलब पता है, पर्याप्त जानकारी है हिंदुस्तान के बारे।
ये देख के आप पाएँगे कि आप बहुत पीछे हैं, इसलिए अपनी मातृभाषा को मूल रूप से पकड़िए। चलिए साहब, आपने हमको सुना और समझा और हिंदी के महत्व को समझा। वास्तव में हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है और हमें जन जन को इस पर गर्व करना चाहिए। वर्ष 2023 का आपको स्लोगन भी बता दें कि हिंदी का क्या थीम रखी गई है। हिंदी को जनमत की भाषा बनाना, हिंदी को जनमत की भाषा बनाना है, बगैर उनकी मातृभाषा के महत्व को भुलाए। मतलब स्थानीय लोग, जो हमारी स्थानीय 1900 भाषाएँ हैं हमारे महान देश में, उन भाषाओं को, स्थानीय भाषाओं को कोई क्षति ना हो और हिंदी को हमें उच्च और सर्वोच्च बनाना है, ऐसी थीम 2023 में रखी गई है। तो भाई अब अंत में तो निवेदन है ही कि हमारे यूट्यूब को आप फॉरवर्ड करिए और बेल आइकन की बटन दबाइए, जिससे हमारे नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाएं। और एक और हम आपको सूचना दे दें कि जो 2023 की प्रतियोगिता परीक्षा रक्षा से रक्षा हुई थी, उसका जो प्रश्न और उसके उत्तर आपको अगले रविवार और शनिवार, शनिवार और रविवार को सुनने को मिलेंगे और अवलोकन करने को मिलेंगे हमारे YouTube channel Gyan And knowledge में। साथ ही साथ जो जी ट्वेंटी महासम्मेलन हुआ है भारत में महानता के साथ सफलतम रूप से, उसके 12 बिंदु, 12 टॉपिक हमने छांटे हैं जो प्रकृति से ओतप्रोत हैं, क्योंकि हमारा चैनल प्रकृति पर्यावरण को प्रश्रय देता है और उनका, उसका प्रचार प्रसार करता है, रक्षा और संवर्धन का विशेष कार्य करता है। तो जो जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ, ये वास्तव में क्लाइमेट चेंजिंग का फाइनेंशियल पटल था, विश्व पटल। फाइनेंस, जब किसी भी योजना के लिए जब तक फाइनेंस कलेक्ट नहीं होगा तब तक वो उस योजना कैसे सफल हो सकती है। तो उसमें हमारे अध्यक्ष के रूप में माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी साहब ने बहुत ही उज्जवल और अव्वल कार्य किया है और वास्तव में प्रकृति और पर्यावरण की रक्षा के लिए उन्होंने दुनिया की महाशक्तियों को सम्मोहित कर लिया और वह कार्य कराया जो वास्तव में प्रकृति और पर्यावरण के बहुत दूरगामी परिणाम लेके चलेगा और साथ ही साथ भारतीय संस्कृति को सर्वोच्च शिखर पर पहुंचाया। तो चलिए बारह ट्रिप से जैसे नटराज जी की मूर्ति, जैसे कोणार्क का धर्म चक्र, समय चक्र, वास्तव में इनका बहुत बड़ा महत्व है। उस महत्व पर थोड़ी थोड़ी सी प्रकाश डाला जाएगा, थोड़ा थोड़ा प्रकाश, और बहुत ज्ञानवर्धक होगा और अभिरुचिपूर्ण होगा। तो चलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद धन्यवाद। जय हिंद जय हिंद जय हिंद।